गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज संडे हो गई है, तारीख हो गई है तीस और कल से जो है ना हमारा जुलाई का महीना लग जाएगा। दोस्तों मैं कुछ इम्पोर्टेंट tips, कुछ पॉइंट्स देना चाह रहे कि अपने गार्डन को आप संभालने और सजगने की ज़रूरत होगी, अपने प्लांटों पे कुछ काम करने की ज़रूरत होगी। तो हमारे जो प्यारे से गार्डनर सभी हैं, जितने भी हमारे गार्डनर हैं, मैं कुछ महत्वपूर्ण tips आपको दूंगा कि एक्चुअली अपने प्लांट में इसमें क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबा दें, जिससे जो भी हमारा नोटिफिकेशन है दोस्तों वो आपके पास पहुंच जाए। तो मैं ज़रा सा देखिए अभी एक हम अपना आउटर व्यू दिखा देते हैं अपने गार्डन का। ये हमारा देखिए टेरेस का गार्डन है जो छत पर मैंने बना रखा है। बहुत गर्मी इस साल पड़ी, 45 डिग्री सेंटीग्रेड करीब टेम्परेचर रहा है हमारे ईस्टर्न यूपी का, और इतने ज़्यादा टेम्परेचर में मैंने बड़ी मुश्किल से अपने प्लांटों को बचाए। इसके बचाने के मैंने कुछ वीडियो डाल रखे हैं, आप हमारे लिंक में जाके देख सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। काफ़ी बचाने की कोशिश की है, काफ़ी हमारे प्लांट्स जो है ना बड़े-बड़े ख़त्म हो गए हैं, मर गए हैं, सूख गए हैं। तो वो भी हम आपको थोड़ा सा डिस्कस कर, करेंगे कि एक्चुअली अब क्या करना चाहिए। ये कुछ हमारा देखिए गार्डन है। इस गार्डन में मैंने डिफरेंट टाइप के जो हमारे आउटडोर प्लांट्स हैं वो वो लगा रखे हैं। दोस्तों बात करते हैं, कुछ पॉइंट्स की बात करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि जो हमारे जो हमारे प्लांट्स थे जिनको हमने गर्मियों से बचाया है, जिनको लू लपट से बचाया है, उनके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जो हम आपको अभी दिखाना चाह रहे हैं। ये दोस्तों देखिए हमारे कनेर का प्लांट है, ये कनेर का प्लांट है। इस कनेर को मैंने जो है ना, जो हमारी घास होती है उससे मैंने मंचिंग किया है। और ये जो हमारे प्लांट्स देख रहे हैं आप, सभी के सभी प्लांटों को मैंने इसी में ढक दिया था, मंचिंग कर दिया था। ये देखिए हमारा आज हमने अभी जो है ना इसको मंचिंग जो किए थे वो हटाए हैं सभी के सभी प्लांटों को। तो आज हम थोड़ा सा आपको बताते हैं कि एक्चुअली करना क्या-क्या है। तो पहला हम जो पॉइंट लेते हैं दोस्तों वो ये है कि जो भी हमने जड़ों में जो है ना सूख जाती थी हमारी गर्मियों में, और जड़ों में जो है ना पानी जल्दी जैसे सुबह डाला है तो फिर हमारे शाम आते आते सूख जाता था, उसको हमने मेंटेन करने के लिए दोस्तों जो है ना जो हमने मंचिंग कर रखी थी जो जो हमारे खरपतवार होते हैं, हमारे पुराने कपड़े होते हैं, हमारे न्यूज़पेपर होते हैं, उन सब की जो है हमने जो मंचिंग कर रखी थी वो हम सभी के सभी जो है ना हटा देंगे। पहला तो हम ये पॉइंट करेंगे कि उनको हम जो मंचिंग करके रखी थी वो सारे के सारे प्लांटों को हम प्लांटों पर जो कर रखी वो हटा देंगे। दूसरा इसका जो महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों, हम सारे गमलों का वन बाई वन करके एक ऑब्जर्व करेंगे कि हमारे गमलों के नीचे जो होल है वो कहीं जड़ों से या रूट रूट रॉट तो नहीं हो गया या यार हमारी रूट्स जो है ना कहीं बॉन्ड तो नहीं हो गए, पूरा भर तो नहीं लिया है गमला, जिससे उसका जो नीचे का होल होता है ड्रेनेज होल वो कहीं बंद हो गया हो। तो दूसरा पॉइंट हमें ये देखना पड़ेगा कि, कि हमारा जो नीचे का जो छेद है जहाँ से पानी हमारा एक्सेस वाटर होता है वो निकलता है, वो निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। अब हम तीसरा पॉइंट से इसकी जो बात करते हैं दोस्तों वो ये है कि तीसरे पॉइंट पे जो हमारे जो जो गर्मियों में सूख चुके हैं, पत्तियाँ सूख चुके हैं, आप देख सकते हैं हमारे जो फूल खिले थे सभी के सभी फूल सूख चुके हैं। तो हम वन बाय वन इन सब की जो है ना ड्रेसिंग करेंगे, सारे मरे हुए पत्तों को हटाएंगे। हटाने के बाद कटिंग करके पूरा सा आप देख रहे हैं कितने ज़्यादा फूल आए थे और सारे के सारे फूल जो है ना मुरझाए हुए हैं, फूल सभी के सभी। तो हमें इनको क्या करना पड़ेगा, सभी को सभी को हटाना पड़ेगा। आप देख सकते हैं जी हमारा एक रोज़ा है, ज़्यादा धूप की वजह से देखिए हमारी इसकी पत्तियां, तो हम इनकी सभी की पत्तियों को हटा देंगे। टिकोमा है, काफ़ी गनीमत है, बच गया है। हमारा हिबिस्कस है, देखिए धूप की वजह से हमारा हिबिस्कस का ये वैरायटी है पूरा सूख गया है। तो इस साल जो है ना बहुत हमारे यूपी में क्या इंडिया में बहुत गर्म पड़ा है, उस गर्म में जो है ना हमारे काफ़ी प्लांटों का नुकसान हो गया है। इधर देखिए मनोकामनी है तो थोड़ी सी बची हुई है, कितनी फ्लावरिंग कर रही है मनोकामनी कामनी, इतनी महक रही है, आप देख सकते हैं। तो अभी सभी के सभी हम इनकी पत्तियां जो फूल हैं जो भी आ, जो सूख चुकी हैं, जो मैच्योर होके लटक जाती हैं, उन सभी के सभी पत्तियों को हम आ, हटा देंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों हम क्या करेंगे, इसके हटाने के बाद दोस्तों जो है ना हमारे जितने भी आ, प्लांट हैं, जैसे हमने कुछ अपने प्लांटों को धूप से बचने के लिए छाया में रखे थे, ग्रुप में रखे थे, जिससे बहुत ज़्यादा उसमें आ, आ, सन का जो है ना इफ़ेक्ट ना पड़े, तो उसके नेचर के अकॉर्डिंग हम उन सभी प्लांटों को सेपरेट सेपरेट कर देंगे, अलग-अलग कर देंगे और ग्रुप से जो है ना हटा देंगे। जिसकी भी जहाँ पर भी जगह है हम उसको जगह दे देंगे।
ऐसा करने से क्या होगा कि जो भी हमारे प्लांट्स हैं, बारिश का पानी होगा तो हमारे प्लांट सभी के सभी खिलखिला उठेंगे, सभी के सभी जो है ना अच्छे से एयर लेने, ले सकेंगे, सभी के सभी जो है ना अपनी ब्रांचों को फैलाव करेंगे तो उनको एक जगह मिल जाएगी। इसी सिलसिले में मैं नेक्स्ट जो है ना पॉइंट लेता हूँ। अब हम जितने भी हमारे देखिए सूख चुके हैं, उन सभी सूखे हुए प्लांटों को हटा देंगे और उसकी सारी की सारी जो मिट्टी है उसको एनर्जेटिक करेंगे। मिट्टी को एनर्जेटिक करने के लिए दोस्तों जो है ना हम जो है ना मिट्टी को आ, उसमें दोबारा से खाद डालेंगे, वर्मी कंपोस्ट डालेंगे, बोन मील डालेंगे। जिस तरह से जो भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, आ, हमारा सोडियम सॉरी हमारा पोटास है, हमारा फास्फोरस है, हमारा नाइट्राइट्स है, नाइट्रिक है, ये जो चीज़ें नाइट्रोजन, ये सारी चीज़ें हम उसको एक बैलेंस करके अच्छे से उस मिट्टी को एनर्जेटिक बताएँ बनाएँगे। और जुलाई के जो है ना जो फर्स्ट वीक बारिश जो है ना होने वाली है तो हम उसके लिए एक नए नए पौधे ला के लगाएँगे। अब हम एक जो नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं दोस्तों, अब हमें पौधों को क्या करना है, इसके जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हम अपने पौधों को, सभी प्लांटों को कायदे से उसमें जो खरपतवार हैं, मोथा घास है, कुछ वीड्स हैं ऐसे आ जाते हैं जो हमें उनको हटा के उनकी प्रॉपर गुड़ाई करके, सभी सभी प्लांटों की गुड़ाई करके उसमें जो है ना हमें फ़िलहाल जो है ना अभी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि पाँच पाँच छः छः जो पिल्स होते हैं, आप जो है ना जो आपका डीएपी होता है, जो प्लांट आउटर रखे हुए हैं, जितने भी खुले में रखे हुए हैं, उन सभी प्लांटों में आप पाँच पाँच छः छः गमले के अकॉर्डिंग, अगर 18 इंच का गमला है तो कम से कम 25-30 जो है ना पिल्स डाल देंगे उसमें। छोटा गमला है तो उसके आधे कर लेंगे, आठ इंच का गमला है तो पा, पाँच सात जो है ना पीस उसमें जो है ना हम आ, उसके क्रिस्टल्स आते हैं छोटे छोटे वो डाल देंगे। होता ये कि निराई गुड़ाई करने के बाद उसकी वीट सब हटाने के बाद जब हम इसमें थोड़ी सी खाद देंगे, बारिश जैसी पहली बारिश होगी तो होगा ये कि जो प्लांटों में जो है ना हमारे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की जो कमी हो जाती है वो फ़िलहाल एब्जॉर्ब करने लगेंगे। और केवल मैं वादा करता हूँ कि एक ही बार इसमें आपके सारे के सारे प्लांट पहले की तरह हंसने लगेंगे, मुस्कुराने लगेंगे और अच्छे हो जाएंगे। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जो जो भी हमारे जो प्लांट्स हैं जो है ना जो लगे हुए हैं, इन सब के प्लांटों में हम दोस्तों क्या करेंगे, एक बार जो है ना उसको सेफ साइज कटिंग ज़रूर करेंगे।
होता ये है कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा हम अपने प्लांटों को नहीं देख पाए हैं, तो उनकी जो ब्रांच प्रूनिंग है हम उसकी प्रॉपर ब्रांच प्रूनिंग करेंगे। अगर टेढ़े मेढ़े इधर उधर जा रहे हैं तो सभी ब्रांच प्रूनिंग करके एक अपने प्लांट को शेप और साइज देंगे। आप देख सकते हैं कुछ देखिए हमारे प्लांट्स हैं, देखिए हमने इन प्लांटों को जो है ना कटिंग फ़िलहाल कर दी है, सभी प्लांटों की मैंने गुड़ाई कर दी है। और दोस्तों डीएपी का जो है ना सभी सभी के क्रिस्टल जो है ना हमने इनमें सभी के सभी में डाल दिए हैं। आप ये देखिए हमारे भगवान विष्णु गॉड की क्या मेहरबानी है। हो सकता है कि बारिश हो जाए, अगर बारिश हो गई दोस्तों तो आपका प्लांट जो है ना एकदम पहले की तरह एनर्जेटिक हो जाएंगे और अच्छे से जो है ना आ, खाद पानी उसमें पड़ जाएगा तो फिर दोबारा से आई थिंक ग्रो हो जाएंगे, अच्छे हो जाएंगे। ऐसी कोई वजह नहीं है दोस्तों कि आपके प्लांट ग्रो ना हो, बस थोड़ा सा केयर की ज़रूरत है, वो ज़रूर आप अपने प्लांटों को केयर करिए और अपनी बगिया को सुंदर बनाइए। अब हम इसी सिलसिले में थोड़ा नेक्स्ट पॉइंट ये लेंगे कि जैसे एडेनियम है, एडेनियम को दोस्तों जो है ना हम ऐसी जगह रखेंगे जहाँ पर जो है ना डायरेक्ट जो है ना एक दो बार बारिश का पानी मिल जाता है कोई बात नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसी जगह नहीं रखेंगे जहाँ डायरेक्ट बारिश का पानी बार बार आता रहे। और अगर ऐसा होगा दोस्तों तो आपके एडेनियम जो है ना ख़राब हो सकते हैं, फ्लावरिंग कम हो जाएगी, पत्तियाँ ज़्यादा हो जाएंगी। और अगर फिर भी ज़्यादा अगर कहीं आपका उस पर वो पड़ गया है पानी तो उसमें जो है ना फंगस लगने के काफ़ी चांसेस रखते हैं, मिलीबग्स लगने के काफ़ी चांसेस रख होते हैं। अब हम इसका जो नेक्स्ट पॉइंट कर देंगे, जब हमारी कटिंग ये सारे पॉइंट्स पाँच सात दस जो हमने बताए हैं सबके सब हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, हम एक एक लीटर पानी में पाँच एम एल नीम ऑयल लेंगे और थोड़ा सा जो है ना जो हमारा सॉफ्ट साबुन होता है, टॉयलेट साफ करने वो करना हाथ साफ करने वाला होता है जिसको हम लोग हैंड वाश बोलते हैं, उसको जो है ना कुछ ड्रॉप डालने के बाद एक बार हम अपने सभी प्लांटों पर स्प्रे कर देंगे। उससे होगा ये कि जो हमारे स्पाइडर्स हैं, मिली बग्स हैं, कुछ चींटियां हैं, उनका जो इफेक्ट हुआ है ठंडक की वजह से जड़ों में लगा रखी हैं, तो वो सारी की सारी जो है ना आ, मर जाएंगी और आपका प्लांट को जो है ना काफ़ी सेफ और सुरक्षित रखेंगे। तो ये जो पॉइंट्स हैं जो है ना हमने करीब दस बारह प्लांट्स आप पॉइंट्स आपको बता दिए हैं। तो अभी ये सभी जो है ना हमारे गार्डनर हैं, उन सभी को ये जो है ना कुछ पॉइंट्सों को ध्यान में रख के गार्डनिंग गार्डन में काम करना पड़ेगा। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट के ये जो सारे जो हमारे प्लांट सूख चुके हैं, मैं थोड़ा देखिए ये हमारा मिंट का था और देखिए पानी कहीं ज़्यादा या क्या हुआ, देखिए सभी के सभी ये पूरा सूख गया। अब हम इन सब के प्लांटों को हटा के और जितने प्लांट सूख चुके हैं इन सबको हटा के, हटाने के बाद एक कंटेनर लेंगे। जितनी भी पत्तियाँ सूखी हुई हैं, जितनी भी मैच्योर पत्तियाँ गिर गई हैं, ड्राई हो गई हैं, उन सभी पत्तियों को हम क्या करेंगे, एक कंटेनर में रख के उसकी तीन या चार लेयर बनाएंगे। उस लेयर को बनाने के बाद हम उसको ढक के रख देंगे एक दो महीने के लिए, और उससे हमारी एक बहुत बेहतरीन जो है ना खाद तैयार होगी। जो हम न्यू प्लांट्स जब लगाएंगे तो हम उसमें एंटी फंगल डाल के अपने यूज में ले सकते हैं। तो ये कुछ जो है ना पॉइंट्स हमने जो अभी आप आपको बताए हैं, ये सभी के सभी पॉइंट्स को आप फॉलो करेंगे तो आपका गार्डन ज़रूर महक जाएगा, ज़रूर अच्छा हो जाएगा। सभी प्लांटों की गुड़ाई हो गई है, सभी प्लांटों की मैंने प्रूनिंग कर दी है थोड़ा थोड़ा सा, और सभी प्लांटों के पास जो अभी लगे हुए हैं डेड फ्लावर हैं, सूख चुके हैं, बस उनको मुझे करना बाकी है, तो वो भी हम थोड़ा सा काम करेंगे। तो ये कुछ महत्वपूर्ण हमारे पॉइंट्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। मुझे लगा है कि मुझे शेयर करना चाहिए, तो आप इन हमारा ये वीडियो देखिए। देखने के बाद दोस्तों आ, हमें कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताइए कि इसमें और क्या-क्या करना चाहिए। आप देखिए, ये देखिए जितना भी एक छोटा सा गार्डन मैंने ऊपर खुला हुआ बनाया है, इसमें मैं आशा करता हूँ कि आपके जो महत्वपूर्ण tips हैं आप ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और जो हमने पॉइंट्स बताए हैं, शायद है उम्मीद है कि आप भी फॉलो करेंगे और अपने हमें जो व्यूज़ हैं ज़रूर शेयर करिए। तो दोस्तों मैं वीडियो अभी करता हूँ बंद। इतने कुछ पॉइंट्स थे जो हमें गार्डनिंग के लिए करना चाहिए, जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। तो दोस्तों अब हम वीडियो करता हूँ बंद। आ, इसी के साथ जो है ना नेक्स्ट वीडियो के इंतज़ार में मैं दूसरा वीडियो लाऊंगा। उसमें जो है ना दोस्तों हम आपको बताएंगे कि अभी जो है ना कलियां खिल रही हैं तो क्या करना है, पत्तियां ज़्यादा खिल रही हैं तो उसमें क्या करना है, और फ्लावर ज़्यादा लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो ये कुछ हम महत्वपूर्ण जो है ना tips आपको देंगे। अब हम दोस्तों वीडियो करता हूँ बंद। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो। नमस्कार।